आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल नक्षात्र पूर्वा फालगोनी रातरी के दो बज कर उनने चास में तक रहने वाल है तो दिस्क्रिप्शन में आज के धर्म शिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहां जाकर आप आज का पंचांग विश्तार पूरग जान सकते हैं एक एक मौर्टोग में जान सकते ह आज के संपून रासी फल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासी फल साथ हम जानेंगे आज का सुब समय असुब समय दिसा सूल सुब खाद रासी नुसार क्या खाद बतात सुब रहेगा कौन सा रंग सुब रहेगा लगी निमर क्या रहेगा रासी के नुसार तो वीडियो में हमारे साथ अनत्तक में रही है था कि आपको संपूर्ण रासिफल की जानकारी हो पाए रासिफल का वीडियो पसंदा जानकारी अच्छी लगए तो इसे लाइक तो जो रुकरें साथ ही कमेंट बॉक्स में जैसी करें जो लिखें मित्रो आज के बार रासिफल आपको बताना आरम करूं उससे पहले हम आए हम सभी मिलकर एक नजे डालें आज के गरहों कுस्तिती पर प्फूरा रासिफल लिरभर करता है आज गुरू मेस रासी में चंदरमा सिंग रासी में, केतू, कन्या रासी में, सुक्रतुला रासी में, मंगल, सूरी, दोनों एक साथ विश्चिक रासी में, बुद्ध धनु रासी में, सनी, कुम्ह रासी में विराजित है, राहू आज मीन रासी में रहेंगे तो नीस सभी ग्रहों का मिरादला हाल आज के रासी फ़ल में आईए जानते हैं बात करेंगे पहली रासी मेस रासे की मेस रासी में चंदरमा पांचमें स्थान में विराजित है जिसके फ्लसरूप नीजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बतलाओ के संकेत मिल सकते हैं नोकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और विच्छा करने की जुरुरत है अचानक से कहीं यातरा पर जाने के योग बन सकते हैं कामकाज में आपको सफलता भी मिल सकती है आफिस में या फिल्ल में ज़्यादा समय देना पर सकते आपको आज कुछ नाकरातमक स सोचों से बचें इससे आपके कारिये बाधित हो सकते हैं। व्यापार और धन की बात का इत्भातिक सुक्स्विदावले चीजों में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में भी मुनाफा होगा। साथ ही नौकरी के लिए अनुकूल इस्थिति आपकी बनी रहेगी। अपने व्या विद्यार्थि की बात के विद्यार्थियों को ज्यादा मेहनत करना पर सकता है। मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको उतना ही मिलेगा। तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें। स्वास्ति की बात के स्वास्ति में उत्वार चरहों की योग बन रह लगाई जगर की संभाबना भी बन रही है आज कि इन चांद्दी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सिलेटी कलर लकी नमबर आठ रहने वाल है बात करेंगे वरिशासी की वरिशासी में चंदरमा चौथे स्थान में आपके लिए बहुत अच्छा दिन है बहुत सारे कारियों को खत्म करने में सफलता प्राप्त कर पाएंगे अपने काम को लेकर संकोच में नहीं रहेंगे तो उसका फायदा भी आपको मिलेगा आज हो सकता है आपको अपना परवाव जमाने के लिए, कहीं पर जूर भी बोलना पड़े, आज आप अपने बच्चों की परहाई में रूची ले सकते हैं, व्यापार और धन की बात करें, तो आज कहीं भी धन्यवेस करने से बचें हानी हो सकती है, आज आपके पैसे ज़्यादा खर्च हो सकते हैं, लापरवाही और संकोच में ना परें, इससे आपको और आपके केरियर में दोनों में हनी हो सकती है, अपने व्यापार में यूजनाबत तरीके से आगे बनेंगे तो आपको फाइदा होगा, विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज करिन अन प्रेम समन्द की बात करें, आज आपका व्यवाही जीवन सुख में रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्ते का ध्यान रखें, और विवाहित लोगों को प्रेम समन्द में सफलता मिलने के योग बन रहें, प्यार के जहार करने के लिए आज करिन अच्छा रहने वाला ह आज के इन बेशन से बनीवी चीये खाएंगे, तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग लखी नमर साथ रहेगा, बात कहेंगे मित्वन रासी की, मित्वन रासी मिचंतरमा तीसरे स्थान में विराजित हैं, जिसके प्रसुब आज जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें, अगर ज़रूरी हो तो कुछ लोगों से सलाह करके ही बड़ा फैसला लें, काम काज में आपको सफलता मिलेगी, पुराना दोस्त भी आपको मिल सकता है, आपके संतान को कष्ट भी हो सकता है, तो उसका ध् किसी मित्र से आपकी अनबन हो सकती है, तो अपनी वानी पर नियंतन रखें, परिवार के साथ किसी धार्मी क्यातरा पर जाने की योग भी बन सकते हैं, भगवान के परती आपकी आस्था बढ़ेगी, व्यापार अधन की बातकर किसी प्रियेजन की मदद से, व्यापार में विद्यार्थियों के लिए आज के दिन पढ़ाई में थो चिंता और निरासा रह सकती है, लेकिन आपको चिंता और निरासा से निकल कर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा सफलता तब ही मिलेगी, स्वास्त की बातकर गले हमूर से समंधित कुछ परेशानिया रह सकती ह तो अपने स्वास्ते का ध्यान रखें, प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज के इन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, आज आपको कई तरह के ज्छां की पूर्थी हो सकती है, व्यवाहिक जीवन में सम्रस्ता आपकी बनी रहेगी, आज की इन चने क की दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग काला लाइं लकी निम्मर साथ रहेगा बात कहें करकरासिकी करकरासिम चंदरमा दूसरे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपको नदी की दोस्तों और प्रेमी जोनों से मद सकता है तो अपने गुस्से पर नियंतन रखें आत्मिस्वास से आज परिपूर्ण रहेंगे परन्तु आए में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे अपनी काबिलियत पर भरुसा रखें सब ठीक हो जाएगा समाज में आपको मान समान की प्राप्ति भी होगी व्यापार उधन की बात के आज व्यापार करने बारे जातकों के आए में कमी आ सकती है व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना ले आपकी खर्च भी आज बढ़ेगी विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा और उनको स बढ़ सकती है प्रेमियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है अनुकूल नतीजे मिलने की योग भी बन रहे हैं और विवाही जातकों के लिए विवाह के पस्ताव भी आ सकते हैं आज किन लोहे के बरतन में खाना पकाएंगे खाना खाएंगे तो आपके लिए शुब क्रीम कलर लखी नमर रहेगा दो बात केंगे सिंग रासी की सिंग रासी मचंदरमा पर्थमस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपको आपके भाईयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा काम धंधा बरहने के लिए जो भी महनत आपने पिछले दिनों में क किया है उसका फल आपको अब मिलेगा आपके सोचे हुए कारी पूरे हो सकते हैं अपने अक्रामक रविये की बज़े से आप परिसान थोड़े से रह सकते हैं आज किसी से कर्ज बिलकुल ना ने नोकरी करने वारे जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों साथ समंध भी गर सकते हैं तो इसमें साध्वानी भी बढ़ते हैं व्यापार अधन की बातकर आपकी आए में बरहुतरी होगी व्यापारियों के लिए आज किन अच्छा रहेगा आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाबदायक सीद हो सकता है लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें विद्य समंद की बात के जीवन साथी से सम्मान आपको मिल सकता है दामपत्य जीवन आपका मदोर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज किन अच्छा रहने वाला है आज किन अरहर की डाल खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरं लाइट कारी छेतर में अधिकारी आपसे परसन ना रहेंगे रुखेवे फसेवे काड़ी आपके हो सकते हैं वांडी पर अपने नियंतर रखें ज्यादा आत्मिश्वास में तो बिल्कुल भी ना पढ़ें काम इसे आपके बिगर सकते हैं आज आपको अपनी बातें किसी से सेर करने का मन करेगा लेकिन बातें सेर करने के लिए व्यक्ति का चुना बात सो समझ करी करें व्यापार और धन की बात करें पैसे कमाने के नयमों के आपको मिलेंगे साथ ही खर्च की अधिक्ता भी रहेगी तो अपने व्यापार पर ध्यान दे विद्यार्थी की बात करेंगे विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना परेगा लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ते भी जरूर होगी स्वास्त की बात है स्वास्त के मामले में आज साभधानी बरते हैं मौस्मी विवानियां आपको परेशान आज कर सकती है तो अपने स्वास्त पर ध्यान रखना चाहिए आपको प्रेम समंद की बात है तो अपने जीवन साथी का रवया आपको परेशान कर सकता है साधी सुधा लोगों को आज साब्धान रहने की जरुरत है आज के इन दही घाएंगे तापके लिए सुभ रहेगा आपके लिए आज का सुभर नीलाराण लकी नेमर दो रहने वाला है बात करेंगे अब तुलारासी की तुलारासिम चंद्रमा 11 वे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप परिवार के कला सुधारने में आपको सफलता मिलेगी पुराने विवाद और परेशानिया खत्म हो सकते हैं सोचे हुए कारी आपके पूरे होंगे किस्मत का साथ भी मिलेगा कुछ लोगों के साथ आपके मनमोटाव हो सकते हैं जिसके कारन आप चिंतित भी रहेंगे आज अपने वाहन को साथानी पूरवक चलाएं नीरंटेन में चलाएं दुरुगटना हो सकती है तो आपको थोरा समल कर रहना होगा व्यापार औधन की बातकेट आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना लें आज आपके ज्यादतर सौक पूरे होंगे खईदारी की योग बन रहे हैं आपके लिए जिसके कारन आपका खर्च भी बढ़ेगा विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों को सफलता प्राप्ति के लिए ज्यादा महनेत करने की आवेश सकता है तो महनेत में किसी परकार की कोई कमी ना रखें सौस्त की बातकेट आज आपके स्वास्त मुतराचरहाओ आ सकता है ठकान और अलस से भी बना रहेगा मन में थोड़ी चिरचिरापन भी रह सकती आज तो अपने स्वास्ते का ध्यान रखें प्रेम समंद की बात करें तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है आपके प्रेम समंद मजबूत होंगे पती पतनी के बीच अच्छी समझ भी बनी रहेगी आज के इन बेशन से बनी वीची यह खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग गुलावी रंग लखी नमर रहेगा 5 बात कहेंगे विश्चिक रासी की वेश्चिक रासिम चंदरमा दसमें स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज किसी पर ज्यादा भरोसा करने से बचें कारे छेत में अधिकारी आपसे परसन न रहेंगे आपके आत्मिस्वास में बढ़ोतरी होगी मकान जमी जाजात से समंदित मामले आपके आज सुलच सकते हैं नए लोगों से दोस्ती हो सकती है आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ भी निकाला जा सकता है तो अपनी वानी पे नियंतन रखें जो भी बोलें सोस समझकर ही बोलें कहीं घूमने फिरने के योग भी आज बन सकते हैं व्यापार और धन की बातकर आज व्यापार में परिवर्टन की संभावना बन सकती है कहीं निवेस करना चाहते हैं तो लोगों की सलाह निश्ची तोर पर लें खर्चों में आपके बढ़ोत्री होगी जिसके कारण आपके चिंताएं भी रह सकती है विद्यार्थी की बात करद विद्यार्थियो की रूची परहाई में बढ़ेगी साथिस के परिणाम भी अच्छे होंगे स्वास्त्र की बात करत सीर और पेट समंदित कुछ परिशान है रह सकती है अपने भोजन का ध्यान रखें कोई पुराने बिमारी आपको आज परिशान कर सकती है प्रेम समन्द की बात करें आज अपने जीवन साथी के परती सकारत्मक विचार रखें उनकी भाबनाओं का सम्मान करें साथी आनेवाई दिनों के महत्पून कामों की योजनाएं उनके साथ सेयर करें इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज के इंग चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाइट गिरीन कलर लखी नमर एक रहने वाल है बात केंगे धनू रासी की धनू अजिम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपकी योजनाई सफल हो सकती है दिन भर आप वैस्ते रहेंगे आज अपना काम आप पूरी एकागरता के साथ भी कर पाएंगे दोस्तों के तरब से कुछ अच्छी खबर मिल सकती है संतान से सुक मिलेगा पारिवारिक मामले में थोड़ी उल्जहन आपकी बढ़ सकती है धहरी में भी कमी आ सकती है कारी छेत में आपके इस्तिती में सुधार संभव है व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और निवेस में धनानी की संभावना बन रही है तो सलाह विचार करके ही कुछ कारी करें आचानाक से धनलाप की भी संभावना बन रही है साथ ही आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के आत्मी स्वास्त में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष को प्राप्ट करने में आपको आसानी भी होगी. स्वास्थ की बात के स्वास्थ आपका ठीक ठाक रहेगा लेकिन अपनी पिता के स्वास्थ पर आपको ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उनका स्वास्थ है थोड़ा डगमगा सकता है प्रेम समंद की बात केत और विवाहित लोगों को प्रेम समंद में सचेत रहने की जोरुत है आपके प्रेम समंद उजागर हो सकते हैं साथ ही आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है जीवन साथ ही साथ नोगजों की संभावना बन रही है आज किन गेहूं से बनी वीचीएं खाएंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सफेद रंग लखी नंबर पांच रहने वाला है बात केंगे मकर रासी की मकर रासीम चंद्रमा आठमें स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज आपके समाजी कारियों की महतता बनी रहेगी आज किसी अंचाहे व्यक्ती से आपकी मुलाकात हो सकती है जिसके करण आपका मूड भी खराब रह सकता है खान पान में आपके रूची बनेगी आज आपको सराह दी जाती है कि किसी भी मामले को हलके में ना ले कारी छेतर में सफलता मिलेगी और लोग आपसे खुस भी रहेंगे व्यापार और धन की बात करें तो नोकरी और कारी छेतर में बदलाओ हो सकता है आई के साथों में बढ़ोतरी होकी खर्च भी आपका बढ़ेगा विजनेस पार्टनर की मदद से व्यापार में लाब भी होगा मकान या भूमी समन्दित कारीयों में थोरी चिंता आपकी अरे रह सकती है विद्यार्थिय की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के मेहनत भर रह सकता है ज्यादा मेहनत का आपको कम फल भी प्राप्त हो सकता है फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्ति की बात के तो आज की दिन ठकान और अलस्य से परेसान रह सकते हैं अपने आपको कम समय दे पाएंगे अपने माता के स्वास्ति का भी ध्यान रखना चाहिए आपको प्रेम समन्त की बात के प्रेम पस्ताव विफल हो सकते हैं वाद होने की संभावना बन रही है तो प्यार के जहार करने साथ बिलकुल बचें आज के दही खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रम गुलावी रेंग लखी नमर 9 रहेगा बात केंगे अब कुम्रासी की कुम्रासीम चंद्रमा साथ में इस्थ सकते हैं कुछ लोग आपकी भावनाओं से खेल भी सकते हैं तो साथान रहें संतान के सुख में विर्धी होगी मितनों का स्हीयोग भी मिलेगा बिना वजह वाले विवातों से बिलकुल बचें दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है कारी छेतर में आपका वर्चस बना रहेगा दिन पर खुश रहेंगे परसने भी रहेंगे व्यापार और धन की बातकरत व्यापार में आपकी व्यस्तता बनी रहेगी आर्थी किस्तिती आपकी बहतर भी होगी विद्यार्थी की बातकरत विद्यार्थियों के लिए आज के महनत प प्रेम समन की बात के दाम पत्य जीवन सुख में रहेगा घर में खोशी का माहौल बना रहेगा आज किन उड़त की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब नंग लाइट येलो कलर लगी नमबर रहेगा तीन बात करेंगे मीन रासी की मीन प्रकार के धर्मिक कारी करने के योग भी बन रहें परिवार के सुक्ष विधाओं का विष्टार संभव है संतान के तरप से थोड़ी चिंता आपको रह सकती है खास करके संतान की गत्वीधियों से वाद विवाद हो सकते हैं तो किसी से ऐसी सिस्थिति ना ने दे अधन की बात के दो वियापार में नया कारी आरम कर सकते हैं लेकिन नया कारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जोड जानने आज का सुब समय क्या है सुब समय में ही नया कारी आरम करने ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तोर पे हो निवेश करने में आजके न बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें सफलता की प्राप्ती आपको निश्चित तौर पर होगी। स्वास्ता की बात के स्वास्ते आपका अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं से आपका पेट साफ रहेगा। और आप स्वास्त भी रह दिन के 12 बच कर 11 मेर्स लेकर दिन के 1 बच कर 39 मेर तक रहने वाला है इस समय में कोई भी नया कारी कर सकते हैं। आज का अशुब समयानी की राहुकाल दिन के 2 बच कर 47 मेर्ष लेकर साम के 4 बच कर 5 मेर्ट तक रहने वाला है इस समय को भी नया कारी करने से बिलकुल बचिये दिशासुलाज उत्तरदिशा में, उत्तरदिशा में किसी भी खास प्रियोजन से यातराम बिल्कुल भी ना करें, यहाँ पर आपको नुक्सान हो सकता है और सुब खाद्याज का गुर रहने वाला है गुर का छोड़ टुकरा भी खाकर यातराम करेंगे, किसी नई कारी को करेंगे उसमें आपको सफलतात लगेगी तुम तरु यह तो थाज का संपून रासी भल कल के संपून रासी भल के लिए जूरे रहें धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहें धर्मसिक्षा जैमाता दिन